Pan aadhar linking, फिर बड़ी पैन से आधार को link करने की तारीख, जान लीजिए नई deadline. PAN Aadhaar linking date extend, PAN card को आधार से link करने की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। इस काम को करने के लिए पहले 31 मार्च 2023 की तारीख निर्धारित की गई थी, जिसे तीन महीने आगे बढ़ाने का फैसला लिया गया है। पैन को आधार से link करने की अंतिम तिथि बढ़ी। पैन को आधार से link करने की अंतिम तिथि। Pan card को आधार से link पैन आधार link करने की डेडलाइन को फिर से आगे बढ़ा दिया गया है। इस काम को करने के लिए पहले 31 मार्च 2023 की तारीख निर्धारित की गई थी, लेकिन अब इसे तीन महीने आगे बढ़ाने का फैसला लिया गया है। अब Pan card और आधार कार्ड को 30 जून 2023 तक link करा सकेंगे। वित्त मंत्रालय फाइनेंस मिनिस्ट्री की ओर से पैन को आधार से link करने की अंतिम तिथि में बढ़ोतरी करने के फैसले के बाद साफ शब्दों में कहा गया है कि अगर नई निर्धारित तिथि यानी 30 जून 2023 तक ये काम कराने से चूकते हैं तो फिर आपका Pan card किसी काम का नहीं रह जाएगा। आयकर विभाग ने ट्वीट कर दी जानकारी। आधार Pan card linking, फिर बड़ी पैन से आधार को link करने की तारीख। पैन को आधार से link करने की अंतिम तिथि नजदीक। आज ही निपटाएं ये जरूरी काम, वरना लग सकता है दस हजार का जुर्माना। इनकम टैक्स विभाग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की ओर से भी इस संबंध में ट्विटर ट्विटर के जरिए जानकारी शेयर की गई है। ट्वीट में कहा गया है कि करदाताओं को इस जरूरी काम तक के लिए कुछ और समय देने के लिए तारीख को 30 जून तक बढ़ाया गया है। पहले तय की गई डेडलाइन खत्म होने से तीन दिन पहले ही करदाताओं को ये राहत दी गई है। बता दें, Pan card आज के समय में सबसे महत्वपूर्ण दस्तावेज बन चुका है, जो आपके किसी भी वित्तीय कार्य के लिए बेहद जरूरी है। 30 जून के बाद डिएक्टिवेट हो जाएगा पैन। Pan aadhar link नहीं करने पर आपका Pan card डिएक्टिवेट कर दिया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो फिर card holder mutual fund, stock market investment जैसे काम नहीं कर पाएंगे। यही नहीं, आज के समय में बैंक अकाउंट खुलवाने से लेकर रियल एस्टेट या अन्य कोई डील करने में Pan card सबसे जरूरी डॉक्यूमेंट होता है। इसलिए भले ही डेडलाइन को बढ़ा दिया गया है, लेकिन इस काम को अंतिम तिथि का इंतजार किए बिना जितना जल्दी हो सके निपटा लेने में समझदारी है। बंद कार्ड का इस्तेमाल पड़ेगा भारी। Pan card डिएक्टिवेट होने पर अगर आप इसका इस्तेमाल किसी भी फाइनेंशियल कार्य के लिए दस्तावेज के रूप में करते हैं तो आपके ऊपर दस हजार रुपये तक का जुर्माना लग सकता है। इनकम।